आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया in a certain examination 77% candidate passed in English and 34% failed in Mathematics. If 13% fail in both the subject, दोनों सब्जेक्ट में 13% फेल हो गए, and 784 candidate passed in both the subjects, then total number of candidates that appeared in the examination is. तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं कि let total student is equal to total student is equal to हम मान लेते हैं कि हंड्रेड एक्स स्टूडेंट्स है हमारे पास, ठीक है। अब हम देखो 77% English में पास हुए तो हम कह सकते हैं कि 100% माइनस 77% कर दे तो फेल परसेंट का, फेल स्टूडेंट्स का परसेंटेज आ जाएगा हमारे पास। स्टूडेंट फेल्ड इन English की बात करेंगे हम, failed in English is equal to 100% minus 77% करेंगे तो 23% आएगा, तो हंड्रेड एक्स का हम कह सकते हैं कि 23% हो जाएगा। ये आ गया वैल्यू हमारे पास 23x स्टूडेंट्स आ गए। अब हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट फेल्ड इन Mathematics, हमें देखो गिवन है परसेंटेज 34%, तो हंड्रेड एक्स का 34% हो जाएगा। 100 से 100 हमारा कैंसिल आउट हो गया, हमारे पास आ गया 34x स्टूडेंट्स, ठीक है। स्टूडेंट फेल्ड इन बोथ की बात करेंगे, student failed in math plus English is equal to वो गिवन है हमें 13%, देखो 13% फेल किया तो हम कह सकते हैं कि हंड्रेड एक्स का 13 डिवाइड बाय 100 हो जाएगा, 100 से 100 कैंसिल आउट हो गया तो 13x आ गया, ठीक है। तो अब इसको हम देखो वेन डायग्राम की हेल्प से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो सबसे पहले दो सर्कल ड्रॉ करेंगे हम, एक तो हम कह सकते हैं कि उन स्टूडेंट्स के लिए होगा जो कि MATHS में फेल हो गए, और दूसरा जो सर्कल है हम वो ड्रॉ करेंगे जो कि हमारे पास फेल हो गए English में, ठीक है। ये सर्कल को हम नाम दे देते हैं कि ये यहाँ पर हम English के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करेंगे जो फेल हुए हैं, और यहाँ पर जो है हम MATHS के स्टूडेंट की बात करेंगे। और जो ये वैल्यू जो, जो एरिया जो इनके बीच में कॉमन है ये वो स्टूडेंट्स होंगे जो English में और MATHS में दोनों में फेल हो गए, बोथ सब्जेक्ट में फेल हो गए। तो यहाँ पर तो कितनी वैल्यू आ जाएगी देखो इस सर्कल में, क्योंकि मैथ और English में दोनों में मिलाकर थर्टीन एक्स है जो दोनों विषय में फेल हुए हैं, तो ये वैल्यू तो आ गई थर्टीन एक्स। अब अगर बात करें MATHS की, तो MATHS में हमें बताया गया कि टोटल 34 स्टूडेंट फेल हुए हैं, थर्टी फोर एक्स स्टूडेंट्स। तो देखो कंप्लीट वैल्यू इस सर्कल में थर्टी फोर एक्स आएगी, जिसमें से थर्टीन एक्स तो आ चुके, तो thirty four x minus thirteen x करेंगे हमारे पास बचेगा ट्वेंटी वन एक्स। बात करें English की तो देखो टोटल ट्वेंटी थ्री एक्स है, ट्वेंटी थ्री एक्स में से थर्टीन एक्स स्टूडेंट यहाँ पर आ चुके, तो यहाँ पर कितने बचेंगे टेन एक्स। तो देखो ten x plus thirteen x twenty three x आ गया, और thirteen plus twenty one x thirty four x हो गया हमारे पास। तो टोटल फेल्ड स्टूडेंट की बात कर लेते हैं, total, total failed student.
टोटल फेल्ड स्टूडेंट कितने हो जाएंगे? देखो टेन एक्स यहाँ पर है, थर्टीन एक्स यहाँ पर है, ट्वेंटी वन एक्स यहाँ पर है, तीनों को ऐड कर देंगे, ten x plus twenty one x plus thirteen x, तो सम आएगा हमारे पास फोर्टी फोर एक्स स्टूडेंट। तो ये तो फोर्टी फोर एक्स तो जो है फेल हो गए, तो टोटल स्टूडेंट में से अगर इनका नंबर माइनस कर दे तो पास्ट स्टूडेंट आ जाएगा हमारे पास, passed number, number of passed student, number of passed student is equal to कितना हो जाएगा, हंड्रेड एक्स टोटल स्टूडेंट है, फेल्ड स्टूडेंट का नंबर माइनस कर देंगे, forty four x is equal to कितना आ जाएगा हमारे पास, छप्पन एक्स। और इसकी वैल्यू हमें गिवन है कि सेवन एटी फोर स्टूडेंट्स जो है पास हुए हैं दोनों सब्जेक्ट्स में, तो सेवन एटी फोर आ गया, तो फिफ्टी सिक्स एक्स इसके इक्वल आ गया। तो हम कह सकते हैं कि एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x will be equal to seven eighty four divide by छप्पन से डिवाइड कर देंगे हम इसे। तो डिवाइड करेंगे तो देखो सबसे पहले फोर्टीन से ये फोर, फोर टाइम चला जाएगा, फोर्टीन से फाइव टाइम सेवेंटी एट बच गया तो सिक्स टाइम चला जाएगा, फोर से काट देंगे दोबारा फोर्टीन टाइम चला गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर्टीन। अब देखो एक्स की वैल्यू फोर्टीन आ गई और टोटल स्टूडेंट हमने हंड्रेड एक्स माना है, तो वैल्यू पुट कर देंगे हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय फोर्टीन, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर्टीन हंड्रेड आ जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट ही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था, तो हम कह सकते हैं कि फोर्टीन हंड्रेड जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, option two will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।